मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है? सूची, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना हो, कितने भी प्रबल क्यों ना हो परंतु उसके रहस्य उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है चक्पिशाली रहना है, समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावण के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावण का वद करने में सफल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखे मनुष्य जीवन की परिक्षा में सफल होने के लिए क्या नहीं करता वो परिश्रम करता है दोड़ भाग करता है और ये सब करने के पस्चाद भी जब उसका काम नहीं बनता तो वो नकल करता है है ना तनिक लोटी अपने बच्पन में स्मरन कीजिए अपने बच्पन की स्मृतियों का क्या स्मरन हुआ विध्याले में जब आप परिक्षा देने जाते थे तो क्या होता था आप ना से परन्तु कोई ना कोई सफलता पाने के लिए नकल करता ही था और उत्तीन भी हो जाता था है ना परन्तु जीवन की परिक्षा ऐसी नहीं होती नकल करने वाला सफल नहीं होता कारण विध्याले में सब के प्रश्नपत्र एक होते थे परन्तु जीवन के प्रश्नपत्र और उनकी कटनाई सब के लिए भिन्न होती तो निश्चित रूप से उनके उत्तर भी भिन्न होंगे न इसलिए यदि आपको जीवन में सफलता पानी है तो नकल ना कीजिए स्वयम के प्रश्णों का उत्तर स्वयम ढूंडी और सफलता आपकी ही होगी मनुश्य का जीवन, हार और जीत, विजय और पराजय सफलता और आसफलता के मध्य जूलता रहता है आपके साथ भी ऐसा होता होगा जब आप सफल होते हैं, किसी चुनौती पर विजय पाते हैं तो मन प्रसन्नता से आनंद के उपवन में जूमने लगता है और जब आप आसफल होते हैं, तब मन, दुख और पीड़ा के सागर में डूबने लगता है परन्तु वास्तव में सफलता और आसफलता है क्या? तनिक ध्यान से सोचिए, ये केवल हमारी मनुस्थिती मात्र है हमारी पराजय तब नहीं होती जब हमारा शत्रू विजय पराप्त कर ले हमारी पराजय तब होती है, जब हम पराजय स्विकार कर ले हम आसफल तब नहीं होते हैं, जब हम लक्ष न पासके हम आसफल तब होते हैं, जब हम प्रयास करना बंद कर दे इसलिए प्रयास करते रहे और हार ना माने चुकि जिस दिन आप हार स्विकारना बंद कर देंगे जीत आपके चरणों में होगी आप सबने बर्गत के व्रिक्ष को तो देखा ही होगा क्या आपको ग्यात है बर्गत के व्रिक्ष के बीज का आकार राई से भी छोटा होता है परंतु बर्गत का व्रिक्ष संसार के महाकाय व्रिक्षों में जाना जाता है जब उसका जर्म होता है, तब उसमें वो जटाये, वो शाखाये नहीं होती, परंतु जैसे जैसे उसका विस्तार होता है, जैसे जैसे वो अधिक शाखाओं का भार उठाता है, अधिक पत्तियों का सिर्जन करता है, वैसे वैसे उसकी शाखाये जटाये बनकर जड़ तक और इस व्रिक्ष को सहारा देती है यह जीवन का बहुत महत्वपूर्ण पत है बिना लोब लालच चुबकार रिकर अन्य लोगों की सहायता करें धीरे धीरे आपने जिनकी सहायता कि वो आपके सहायक बनते जाएंगे आपकी जड़ों को और बल्शाली बनाएंगे आयू, मान और आकार बढ़ाएंगे सह जीवन, सहायता और निशकाम कर्म आपको मृत्यू के पस्चात भी मरने नहीं देगा आपको अमर रखेगा हमारा शरीर प्रकृति का एक महान अविश्कार है इससे जटिल संग्रचना संसार में और कोई नहीं हमारा शरीर जितना जटिल है यदि इसे ठीक से जाना जाए तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती है जो हमें भाव, गुण और वस्तूओं का बोध कराती है हमारे पास आँखें नाख है स्पर्ष के लिए तवचा है कान है और जीवा है सबका भिन भिन कार है आखों से देखना, कानों से सुनना, नतनों से स्वास लेना, तवचा से स्पर्ष करना और जीवा से स्वाद लेना परन्तु क्या आपने कभी सोचा कि प्रकृति ने हमें दो आखे दी, दो नत्मे दी, दो कान दी, स्पर्श के लिए ये पूरा शरीर दी परन्तु जीवा केवल एक दी, ऐसा क्यूँ? चुकि प्रकृति चाहती है कि हम देखे अधि, सुने अधि और ग्यान अधिक अर्जित करें, बोले कम चुकि अधिक वाचाल नाश को निमंत्रण दीता है, स्मरन रखियेगा सदा यही कहते आए, कि यदि आगे बढ़ना है, तो अपनों का साथ दो सद्त कहते हैं, अपनों का साथ देना ही चाहिए परन्तु साथ देने से पूर्व ये अवश्य पहचालने ना चाहिए, कि अपने है कौन? कि आपने वही होते हैं, जिनके साथ हमारा रच संबंध होता है या अपने मित्र, अपने वो होते हैं, जो हमें सदकार के लिए प्रेदित करें हमें आगे बढ़ाएं हमारा साथ दें और वो, जिनका साथ देने से समाज का नाश्य, धर्म की हानि वो सगे हो करके भी सगे नहीं होते इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाव करें तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दे उन्हें नहीं जो हमें अध्यान के मार्ग पर ले जाएं आप जिनसे प्रेम करते हैं सदा उनके समीप रहना चाहते हैं नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े बिछड़ना पड़े परन्तू एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना उन्नती के लिए अवश्चक है आप माता पिता है ना यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्ग दर्शन करते रहेंगे तो आपकी संतान स्वैम मार्ग चुनना कैसे सीखेगी मार्ग के काटों से स्वैम को बचाना कैसे सीखेगी इसलिए एक समय के पश्चार अपनों से बनाई गई दूरी सदा लाब दायक रहती है आज मैं आप सबको एक कथा सुनाता हूँ एक दिन प्राता है एक व्यापारी अपने घर से निकला घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यापारी का मार्ग काट दिया व्यापारी घबरा गया वो फिर से घर लोड़ गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा और जब वो पुना अपने घर से निकला तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँचकर उसे भेड़ते नी थे राजा को भेड़ नहीं मिली राजा क्रोधित हो गए राजा ने उस व्यापारी का व्यापार बंद करवा दिया इस कारण व्यापारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा पत्नी अपने बच्चों समेत मैके वापस चली गई और उस व्यापारी की जीवन में यदि कुछ रह गया था तो केवल अंधकार और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था ऐसा ही एक दूसरा व्यापारी राजा को भेड़ देने निकला और उस व्यपारी का मार्ग भी एक बिल्ली ने काट दिया वो व्यपारी तनिक घबराया परंतु उसने आगे बढ़ना अधिक उचित समझा राजा तक वो समय पर पहुँचा उसने राजा को भेट दि राजा प्रसन्य होई और राजा ने व्यपारी को अपना व्यपार बढ़ाने की अनुमती दी स्वण आभूशन दी जब व्यपारी घर पर पहुँचा तो पतनी को आभूशन और अपने बच्चों को देने के लिए वस्त्र थे उसके पास हर ओर प्रसन्यता थी समझ रहे हैं ना दोनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई परंतु दोनों की प्रतिक्रिया भिन थी ऐसा ही हमारा जीवन भी है हमारे जीवन में प्रारब्द का अपना स्थान है परंतु उससे कई अधिक महत्वपून हमारी प्रतिक्रिया हमारे सोच का प्रभाव है चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते हैं, इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए, आपका जीवन सदैव आनंद मैं। हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते, तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता। तो सफल क्यों है? इसका एक छोटा सा रहस्य है, वो वो कारे चुनते हैं जो उन्हें प्रिये, जिसे करने में उन्हें आनंद आता है। उन्हें लगता ही नहीं कि वो कारे कर रहे हैं, उन्हें लगता है कि वो प्रतीफल आनंद मना रहे हैं। और जब आप आनंद मनाते हैं, तो ठकान कैसे? इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कारे करें, तो हो आपके मन को भाना चाहिए। या जो कारे आप कर रहे हैं, उसे अपने मन को भा देने दो। सफलता आपको मिलेगी। कभी सोचा है, हमारा जीवन भी उस रेत की घड़ी की भाती है। जो रेत नीचे गिर चुकी है, वो हमारा अतीत है। जो अब भी उपर है, वो हमारा आने वाला भविश्य है। और वर्तमान ये संकुचित स्थल है, जहां से धीरे धीरे करके रेत गिर रही है। अर्थाद, हमारे पास जीने के लिए यही एकशन है। उसका उपयोग कैसे करना है, ये हम पर निर्भर करता है। जो बीत गया, उसका दुख मनाना है। या जो भविश्य में होने वाला है, उसकी प्रतीक्षा में क्रोध करना है। सब कुछ करने के लिए यही एकशन है। प्रसन रहना है, तो उसके लिए भी यही एकपल है। प्रतीक्षा करते रहोगे, तो ये पल भी भूत काल में बदल जाएगा। इसलिए आनंद के लिए, परुकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजी। आपके पास जो पल है, उनका भरपूर सतुप्योग कीजी। चुकि इस घड़ी को पलट कर, आप फिर से समय अविश्य गिन सकते हैं। परन्तु अपना बीता हुआ समय, आप वाबस नहीं लोटा पाएंगे। हुआ इस ऐाउड़ी وिए उनका डाईनका पास जिलामी कीजी। झाल